20 जुलाई साल 1965 को महान क्रांतिकारी Batukeshwar Dutt का निधन हुआ। Batukeshwar Dutt को सबसे ज्यादा अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में bhagat singh के साथ मिलकर अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए सेंट्रल असेंबली में बम फेंकने के लिए जाना जाता है। इसके बाद इन दोनों ने बुलंद आवाज में इनकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद का नाश हो के नारे लगाए। बम फेंकने उद्देश्य किसी को हानि पहुंचाना नहीं था और इसीलिए बम भी असेंबली के खाली स्थान पर ही फेंका गया। इन्होंने वहां पर्चे भी बांटे जिसका प्रथम वाक्य था कि पैरों को सुनने के लिए विस्फोट के बहुत ऊंचे शब्दों की आवश्यकता होती है। bhagat singh और Batukeshwar Dutt पर लाहौर षड्यंत्र के तहत मुकदमा चला, जिसके तहत इन्हें लाहौर जेल भेजा गया, जहां तक को आजीवन कारावास की सजा और bhagat singh, राजगुरु और सुखदेव को फांसी की सजा सुनाई गई। बाद में साल 1945 में उन्हें जेल से रिहा कर दिया गया।